Hello friends, julikitchen hindi में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं papaya shake की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ग्राइंडर जार लिया है और डेढ़ सौ ग्राम पपीता को स्लाइसेस में कट कर लिया है मैंने। तो अब हम इसमें डाल देंगे इसको अच्छे से। मैं यहाँ पे एक गिलास शेक बना रही हूँ, इसलिए मैंने papaya डेढ़ सौ ग्राम लिया है। और अगर आप दो गिलास बनाना चाहते हो तो papaya आप ढाई सौ ग्राम या तीन सौ ग्राम ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे papaya ऐड कर दिया। और अब हम लेंगे यहाँ पे एक चम्मच चीनी। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो हम चीनी ऐड कर दिए यहाँ पे। तो दो सौ एम एल हमने दूध लिया है, दूध हम डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे भी डेढ़ सौ एम एल दूध डाला है। और थोड़ा सा हम Ice Cube ले लेंगे, क्योंकि शेक जो है वो ठंडा ठंडा ज़्यादा अच्छा लगता है गर्मियों के दिन में। तो यहाँ पे Ice Cube ज़रूर ऐड करें आप। तो मैंने यहाँ पे तीन Ice Cube ऐड किया है, ये देखिए। थोड़ा सा हम काजू ऐड कर रहे हैं। तो आपके पास जो भी नट्स अवेलेबल है घर पे तो वो आप ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। और अब हम इसको कवर करेंगे और अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं एक से दो मिनट तक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको एक मिनट तक अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। तो अब हम निकालेंगे इसको सर्विंग ग्लास में। मैंने यहाँ पे कांच का ग्लास यूज़ किया है, आप स्टील का भी कर सकते हैं। तो ये देखिए papaya shake की जो थिकनेस है ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो आप इससे ज़्यादा पतला या गाढ़ा ना करें। और अब हम डालेंगे थोड़ा सा यहाँ पे Tutti fruity, तो ये ऑप्शनल है। थोड़ा सा मैं ऊपर पे सजा दूँगी इसको, इस तरीके से सजा लें थोड़ा सा। अब हम डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा काजू। काजू की जगह पे आप बादाम या फिर दूसरा नट्स भी यूज़ कर सकते हैं। और ये papaya का शेक हमारा बनकर रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। तो आप इसको मॉर्निंग के टाइम में या फिर आप शाम के टाइम में इसको पी सकते हैं बना के, और अपने घर के बड़े बच्चे सबको दीजिए बना के पीने के लिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है। ये बहुत सारी चीज़ों को दूर करता है, जैसे कि स्किन प्रॉब्लम हो गया, आइज प्रॉब्लम हो गया, इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है एंड डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, वो भी डेली बेसिस पे पीजिए बनाकर। और अगर आज आज की रेसिपी आपको मेरी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।